Hello friends, welcome to food hub. आज हम बनाएंगे मेथी मटर मलाई, वो भी हम बनाएंगे Dhaba Style में और बहुत ही इस तरीके से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। और अगर आप हमारे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगी हमारी नई रेसिपीज़ की और इस तरह से आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ की recipe मिल जाएंगी। और चलिए शुरू करते हैं बनाना मटर मेथी मलाई Dhaba Style में। यहाँ हमने एक पैन ले लेना है। यहाँ हम डालेंगे घी। घी को गर्म कर लेंगे। हमें आंच को मीडियम ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है बिल्कुल भी। थोड़ा गर्म होते ही इसमें हम थोड़ा काजू ऐड कर देंगे और इसको मिलाते हुए हम लो फ्लेम में इसे भून लेंगे जब तक ये लाल ना हो जाए। इस तरह से हो गया है, इसे आप निकाल लें किसी कटोरी में। सेम पैन में हम अपनी recipe शुरू करेंगे। यहाँ हमने जीरा ऐड किया है, इसे क्रैकल होने देंगे। यहाँ हमने काली मिर्ची के दाने लिए हैं, इलायची लिया है, दालचीनी लिया है और तेज़पत्ता लिया है और सूखी लाल मिर्ची ली है। इन सब चीज़ों को हम भून लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए, जब तक ये एक अरोमा नहीं देने लगे हमें। यहाँ मैंने प्याज को छोटे चॉप करके रखा है, इसे भी हम डाल लेंगे और इसे हम भून लेंगे जब तक ये थोड़ा कलर चेंज ना हो जाए, उसे हमें भूनना है। इसी बीच में हम थोड़ा सा डालेंगे हम और इसे भी मिला लेंगे हम और इसे हम मिलाते हुए पका लेंगे इस तरह से ब्राउन होने तक। इसी तरह से हमें पका लेना है जब तक कलर चेंज ना हो जाए। अब इसमें डालेंगे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट, इसे भी डाल के भून लेंगे। स्टार्टिंग में आप डालेंगे तो प्याज नहीं भूनता है और ये चिपक जाता है, तो इसीलिए हमने भूनने के बाद इसे डाला है यहाँ पे। एक बार जब भून जाए अच्छे से अदरक लहसुन का पेस्ट, अब इसे हम डालेंगे कुछ सूखे मसाले। यहाँ मैंने हल्दी पाउडर डाला है, धनिया पाउडर डाला है। इसकी सारों की मेजरमेंट मैंने दे रखी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा नमक ऐड किया है, रेड चिली पाउडर ऐड किया है और थोड़ी रंग वाली जो है देगी मिर्च वो भी ऐड की है, थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड किया है और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे जिससे मसाले हमारे पक जाए। मसालों को हमें भून लेना है और इस स्टेज पर अगर आपको लगे थोड़ा तेल आप ऐड कर सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ यहाँ पे। एक बार मसाले भून जाए, इसमें हमने यहाँ पे रॉ टमाटर का जो प्योरे है वो बना रखा है, कच्चे टमाटर का ही बना रखा है, इसमें मिला के हम मिला लेंगे अच्छे से।
इस तरह से हम भून लेंगे टमाटरों को जब तक इसका रॉनेस बिल्कुल चल नहीं जाता है। कच्चापन जाने के बाद में ही हम आगे का स्टेप करेंगे। तकरीबन आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे टमाटरों को पकाने में। इस तरह से देखिए तेल ऊपर आ चुका है, तो मतलब टमाटर हमारे पक चुके हैं, बिल्कुल ये रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ हमने मटरों को लिया है, इसे हल्का सा बॉईल कर लिया है, ज़्यादा नहीं, इसे भी हम ऐड कर लेंगे। ये मैंने फ्रेश मटर लिए हैं, आप चाहे तो फ्रोज़न भी ले सकते हैं, बट सीज़न का टाइम है तो आप फ्रेश मटर ही यूज़ कीजिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से। मटर मिक्स हो जाए उसके बाद में हम डालेंगे फ्रेश Methi. या मैंने अढ़ाई सौ ग्राम Methi लिया है, इसे चॉप किया है, धोया है अच्छे से, धोकर ही हम इसे ऐड कर रहे हैं। Methi को धोना या कोई भी साग को धोना बहुत ज़रूरी है, इसका बिल्कुल ध्यान रखें और उसके बाद में ही अपनी सब्जियों में ऐड करें। हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। Methi में एक कड़वाहटपन रहता है, इसलिए मैंने पहले ऐड कर दिया है, इसे Methi और मटर दोनों ही एक संग पक जाए और इसका अरोमा एक संग ब्लेंड हो जाए। अब यहाँ हम डालेंगे गर्म पानी, गुनगुना पानी, और इसे भी हम डालकर इसे मिला लेंगे। इसमें कच्चा पानी या डायरेक्ट पानी, ठंडा पानी बिल्कुल ना डालें, नहीं तो सब्ज़ी का टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही अलग हो जाएगा। इसका बिल्कुल ध्यान रखें और इसे हम मिलाते पका लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए, इसे हम 15 से 20 मिनट तक ढक के इसे हम पका लेंगे। इसे Methi का रॉनेस और मटर की एक खुशबू जो होती है वो आपस में मिलकर एक बहुत अच्छा टेस्ट देगा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी चीनी। चीनी एक फ्लेवर इन्हांस करेगी और एक फ्लेवर को बैलेंस करती है, तो चीनी आप ज़रूर डालें, चाहे तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने कसूरी Methi और गरम मसाला भी डाला है, इसे भी डाल के अब अच्छे से मिला लें। अब यहाँ मैंने मलाई लिया है, आप चाहे तो फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। इसे भी डाल के हमें लो फ्लेम में बिल्कुल इसे पकाना है, फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, चाहे तो आप बंद भी कर सकते हैं अगर फ्रेश मलाई आप ले रहे हैं तो। इसे हम मिला लेंगे। मेरी फ्रिज की ठंडी मलाई थी इसलिए मैंने ऑन कर रखा था फ्लेम को। एक बार सारी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए, फ्लेम को बिल्कुल ऑफ कर देंगे, नहीं तो इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। मलाई अपना घी जो छोड़ देगा तो बिल्कुल टेक्सचर चेंज हो जाएगा। इसे हम बंद कर देंगे फ्लेम को। थोड़ा डालेंगे फ्रेश धनिया और डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। अब चलिए प्लेट करने का टाइम आ गया है। इसे आप रोटी, पराठा, कुलचा, नान या चावल के संग एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी recipe बनी है, बहुत ही इजी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। recipe अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर।